Hello friends, welcome to the India news destroyer. This is Chetan. और india के ऊपर ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि भारत यूरोप को हथियार दे रहा है जिन्हें आगे यूक्रेन को भेजे जा रहे हैं रशिया के अगेंस्ट यूज करने के लिए। india ने इस पर यह कहा है कि इस तरह की झूठी खबरें फैलाने की आपकी हिम्मत कैसे हुई। अंतर्राष्ट्रीय दायित्व के मामले में भारत की छवि बिल्कुल बेदाग है। देखिए, हुआ ये था कि एक न्यूज़ एजेंसी है रॉयटर्स, इसके बारे में आपने काफ़ी सुना होगा, और ये एजेंसी अपनी रिपोर्ट में ये कहती है कि भारत से हथियार और गोला बारूद यूरोप में जा रहे हैं जिन्हें आगे यूक्रेन पहुंचाया गया, और रूस के काफ़ी विरोध के बाद भी भारत ने इस ट्रेड को रोकने में कोई इंटरवीन नहीं किया, कोई हस्तक्षेप नहीं किया, इसे रोकने की कोई कोशिश नहीं की। ये भारत पर बहुत बड़े इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। इस रिपोर्ट को अगर आप देखोगे तो आगे इसमें ये लिखा है कि ये सब india एक साल से कर रहा है, जिसमें इटली और चेक रिपब्लिक भी शामिल है। इनका कहने का मतलब ये है कि भारत रूस के खिलाफ पिछले एक साल से यूक्रेन को आर्म्स एक्सपोर्ट कर रहा है। लेकिन क्या सच में ऐसा है? क्योंकि विदेश मंत्रालय ने डिनाई कर दिया। हमारे विदेश मामलों के जो प्रवक्ता है रणधीर जायसवाल, उन्होंने ये कहा है कि हमने रॉयटर्स की रिपोर्ट देखी है जो पूरी तरह से अटकलबाजी और भ्रामक है। भारत के साथ ही एक तरह की शरारत की गई है, क्योंकि भारत हथियार का एक्सपोर्ट अपने अंतर्राष्ट्रीय दायित्व का पालन करते हुए करता है। डुअल यूज यानी दोहरे उपयोग वाले हथियारों के मामले में भारत की छवि बेदाग है और आप इस तरह से हमारे ऊपर यानी भारत के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। ये हमारे विदेश मंत्रालय की तरफ से कहा गया है। फ्रेंड्स, राइटर ने भारत पर ये एलिगेशन भी लगाए कि दो मौके ऐसे थे जब रशिया ने india के फॉरेन मिनिस्टर से ये कहा था कि आप लोग ये क्या कर रहे हैं, आपके जो हथियार हैं वो यूक्रेन कैसे पहुंच रहे हैं। उस वक्त भारत ने ऐसा कहा था कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया, अगर ऐसा हो भी रहा है तो हम इसकी मॉनिटरिंग करेंगे। देखिए, ये लोग इसे डिस्क्रीट डिलीवरी बोल रहे हैं, मतलब india ये सब बहुत केयरफुली कर रहा है, किसी को पता ना चले, रूस को भी पता ना चले, ताकि india की बदनामी ना हो। कस्टम रिकॉर्ड का डेटा देकर ये लोग ये बोल रहे हैं कि यंत्र india कंपनी ने 35 मिलियन डॉलर के गोले इटली की कंपनी को भेजे थे जो इन्हें आगे यूक्रेन को भेज रही थी। आपका क्वेश्चन ये हो सकता है कि ये एजेंसी ऐसी हरकतें क्यों कर रही है। देखिए, ये लोग ऐसा सोचते हैं कि india ये सब अपने डिफेंस एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए कर रहा है और रशिया यूक्रेन वॉर के चलते भारत जो है यूरोप को अपने मार्केट की तरह यूज़ करना चाहता है, क्योंकि यूक्रेन में अगर आप देखोगे तो वहाँ पर हथियारों की काफ़ी कमी है। भारत ने 2018 से लेकर 2023 तक 3 बिलियन डॉलर के आर्म एक्सपोर्ट किए हैं और हमारे जो रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह, उनका ये भी कहना है कि 2029 तक हम इसे डबल करने वाले हैं और इसी बात का फायदा ये लोग उठा रहे हैं। दूसरी बात अगर आप समझो तो ये लोग india रशिया रिलेशन को कमजोर कर रहे हैं, क्योंकि रूस को ये ये दिखाना चाहते हैं कि भारत यूक्रेन की हेल्प कर रहा है। अब भारत यूक्रेन की साइड हो गया है, रूस की इज्जत अब कोई नहीं करता, इवन भारत भी नहीं कर रहा है। देखिए, यहाँ पर हमें एक चीज़ समझनी होगी कि अगर हम किसी देश को हथियार भेज रहे हैं तो हम एग्रीमेंट ये मानकर करते हैं कि इनका यूज़ वही देश करेगा, लेकिन अगर इनका इलीगली यूज़ होता है या फिर हथियार थर्ड पार्टी को भेजे जाते हैं तो लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाता है। और ये लोग यही एलिगेशन भारत पर लगा रहे हैं कि भारत के हथियार यूक्रेन में जा रहे हैं, लेकिन भारत इन पर कोई एक्शन नहीं ले रहा है और इस एक्टिविटी को वो रूस को दिखा रहे हैं ताकि अंतर्राष्ट्रीय जगत में रूस को अलग थलग किया जा सके। इन सभी बातों से आप समझ सकते हैं कि भारत की इमेज को किस तरह से बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। सो आज के लिए इतना ही। Take care and thank you.